जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty and BankNifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को फॉलो किया है, कल किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट हैवी वेट स्टॉक्स के इंपॉर्टेंट लेवल्स जो कल हमें वॉच आउट करके रखने हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़, अगर आप Nifty and BankNifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स की यहाँ पे बात करें तो हमने सुबह क्या डिस्कशन किया था एंड लास्ट वीडियो में हमने क्या डिस्कशन किया था, उस चीज़ को हम क्लियर कर लेते हैं। देखिए लास्ट वीडियो में अपना क्या व्यू था, अगर मार्केट अगर मार्केट इस लो को ब्रेक करता है, कौन सा लो था ये, 17,475, इस लो को अगर ब्रेक करता है तो 430 के आसपास और 17,400 के आसपास मार्केट एक बार के लिए आएगा। बाइंग मैं कहाँ पे करूंगा, बाइंग मैं केवल तभी करूंगा जब मार्केट 17,630 के ऊपर निकलता है। ये चीज़ हमने क्लियरली लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया था। सुबह टेलीग्राम पे ऊपर जो लोग भी ज्वाइन नहीं है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 88,000 मेंबर्स आप सभी हो चुके हो, आप लोगों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल ही रहा है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री टेलीग्राम ग्रुप है। इंपॉर्टेंट लेवल मैंने आपको क्या बोला था, for Nifty 17,450 and 430 first important support zone, for BankNifty 38,500 550 first important support zone. Fresh weakness would emerge only below these levels. Market जैसे ही ओपन होता है, ओपन होने के बाद इन्हीं लेवल से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस देता है, बट then 50 EMA से रिजेक्शन लेके दोबारा से नीचे की साइड आता है। वो फर्स्ट साइन था वीकनेस का। चलिए वहां पे आपने नहीं बेचा, क्लियर कट सेल अपना बनता था जब मार्केट ने 430 को ब्रेक किया। 430 ब्रेक होने के बाद जैसे ही मार्केट ने एक रेंज बनाई और इस रेंज का ब्रेकआउट दिया, मैंने पर्सनल ट्रेड ग्रुप में जो ट्रेड दिया था आप लोग के साथ मैंने शेयर किया ही था, और जो मैंने पर्सनली भी खुद भी लिया था। तो जो लोग भी उस ग्रुप से ज्वाइन करना चाहते हैं वो लोग ये एक्सपेक्ट ना करें कि मैं रोज़ आपको 10-10 ट्रेड दे रहा हूँ या फिर 10-10 ट्रेड आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं उस तरीके से ट्रेड नहीं करता। अगर मेरे को एक दिन में 5 सेटअप मिलेंगे तो मैं 5 ट्रेड करूँगा, एक दिन में मेरे को एक भी सेटअप नहीं मिलेगा तो मैं एक भी ट्रेड नहीं करूँगा, क्योंकि वो ट्रेड्स मैं पर्सनली कर रहा हूँ। ठीक है, कोई कॉल सर्विस या कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं, बस जो मेरे ट्रेड्स होते हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, that's all. तो वहाँ पे अपना एक सत्रह दोस्तों की पुट दी थी मैंने, आउट ऑफ the money इसलिए दी थी क्योंकि वॉलेटिलिटी इस लेवल पे इतनी ज़्यादा हाई थी। Just look at the VIX, इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी में अगर आप एट द मनी की कोई कॉल या पुट देते, मतलब मैं अगर आप लोगों को देता या फिर आप लोगों के साथ शेयर करता, तो जो वॉलेटिलिटी है वो ही स्टॉप लॉस को ट्रिगर करवा देती एट द मनी वाले के, क्योंकि मैं बहुत छोटे स्टॉप लॉस के साथ आप लोगों को जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। हालांकि मेरा स्टॉप लॉस हो सकता है बड़ा हो, मेरे को स्ट्रेट पे थोड़ा ज़्यादा कन्विक्शन हो, बट मैं ये नहीं चाहता कि मेरे कन्विक्शन के चक्कर में आप लोग, अगर मैं गलत पढ़ता हूँ तो आप लोग उसे होल्ड करके रखो। छोटा स्टॉप लॉस हो भाई 10-20 पॉइंट का, और टारगेट अपना लेके चलते हैं हम 50 से 60 पॉइंट का, ठीक है। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अपना परफेक्ट जो है वो फेवरेबल रहता है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। बाकी अगर आप देखें ऑन the down side में 400 के बाद अपना एक इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा आया था, 350 वाला जो ब्रेकआउट लेवल था वो भी मार्केट ने आराम से तोड़ा। देन मैंने सेकंड हाफ में आप लोगों के साथ शेयर किया कि फॉर nifty इस लेवल को आप पिवट लेवल मान के चलिए। सुबह ही मैंने बोल दिया था इसके ऊपर आप तेज हैं, इसके नीचे आप नीचे हैं, 450 430 के नीचे, और आपने देखा 450 के नीचे मार्केट रहा तो कहां तक गिरा है, 100 के आसपास जो है वो मार्केट नीचे की साइड आया है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या था सेकेंड हाफ वाला, 310 and 290, fresh selling will below this very important support. तो इसके नीचे अगर जाता तो फ्रेश सेलिंग आती, और जैसे ही इसके नीचे गया एक बार के लिए रिवर्सल आया, देन दोबारा से जब नीचे गया क्लियर कट सेल बना और 120 के आसपास आगे मार्केट बंद हुआ है। सेम BankNifty में फोर जो हमारा लेवल था 550 का, 550 ब्रेक होते ही 300 और 250 के सपोर्ट के पास आया, 250 का सपोर्ट तोड़ा तो 37,900 तक के टारगेट्स हमें मिले हैं। अभी वर्ल्ड मार्केट की मैं बात करता हूँ, 78 पॉइंट्स नीचे डाउ जोन्स है, 20 पॉइंट्स नीचे नैस्डैक है। यूएस के जॉब डेटा बहुत स्ट्रांग आए हैं, उसकी वजह से थोड़ा बहुत बॉन्ड यील्ड्स हाइक हुई हैं और हमारे मार्केट के ऊपर और यूएस मार्केट के ऊपर प्रेशर पड़ा है। प्लस जो बातें चल रही हैं कि मार्केट में क्यों आज सेलिंग आई, ईटीएफ सेलिंग, क्योंकि जो एशियन मार्केट्स में हांगकांग वगैरह के मार्केट्स थे वो बंद थे एक हफ्ते से, आज जब वो फाइनली खुले हैं तो वहाँ पे ईटीएफ सेलिंग, वहाँ के जो एफआईज हैं उनके द्वारा ईटीएफ सेलिंग करी गई है, इस वजह से थोड़ा बहुत प्रेशर हमें मिला है। अब कल किस तरीके से अपने को स्ट्रेटेजाइज करना है, देखिए आज ना एक चीज़ मैं आ, कल के इंपॉर्टेंट लेवल से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि आज मेरे को इतने मैसेज आए कि भाई मैंने कॉल होल्ड करी हुई है, मेरे को बहुत बड़ा लॉस हो रहा है, मेरे को कॉल होल्ड करी हुई है, इतने का लॉस हो गया, इतने का लॉस हो गया। आपने कॉल किस बिना पे ली है, क्या रीज़न दे के आपने कॉल ली है, सबसे पहले आप लोग वो रीज़न ढूंढिए अपने आप का, क्योंकि रोज़ आप लोग मैसेज करोगे किसी को, मेरे को मैसेज करोगे, आपने किसी को भी मैसेज करा जो मार्केट में जिसकी वीडियोस आप देखते हो या फिर जिसको आप मानते हो कि हाँ भाई इसे मार्केट के बारे में कुछ थोड़ा बहुत नॉलेज है, उससे कुछ नहीं होगा जब तक आप वो रीज़न खुद नहीं ढूंढोगे। वो गलतियां आप दोबारा दोहराते रहोगे, और वो गलतियां अगर आप दोबारा दोहराते रहोगे, आप मेरी वीडियो देख लो, आप किसी और की वीडियो देख लो, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, आपकी ट्रेडिंग में कोई इंप्रूवमेंट नहीं होने वाला। जब मार्केट ने क्लियर कट प्राइस एक्शन दिखा दिया कि वो नीचे जा रहा है, हर सपोर्ट को ब्रेक करता हुआ नीचे जा रहा है, ऑप्शन चेन डेटा इतना बियरिश बन रहा है, हर तरफ कॉल राइटिंग ही कॉल राइटिंग हो रही है, तो मतलब नहीं है ना कॉल लेने का। ये चीज़ आप समझो, ट्रेंड को रिवर्स होने का मतलब वो कहते हैं ना फॉलिंग नाइफ को पकड़ने की कोशिश ना करें तो ज़्यादा बेटर होता है। अब कल हम क्या कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले ऑप्शन चेन डेटा की बात हुई है तो ऑप्शन चेन डेटा ही देख लेते हैं। अगर आप इस वक्त देखें ऑप्शन चेन डेटा में तो पॉइंट फोर थ्री का पीसीआर है, ओवरसोल्ड है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। हो सकता है एक हल्का फुल्का गैप अप मिल जाए अगर यूएस मार्केट में ज़्यादा सेल ऑफ नहीं होता है तो, बट 17,500 पर एक बहुत बड़ा कॉल राइटर बैठ गया है, तो 17,500 इस एक्सपायरी पे जाना थोड़ा मुश्किल दिखाई दे रहा है, इस एक्सपायरी पे 17,500 के ऊपर निकलना, तो ये एक बड़ा रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। 17,400 और 300 पे भी अच्छी खासी आज के दिन कॉल राइटिंग हुई है, बट वो ओवरऑल इतने बड़े रेजिस्टेंस अभी नहीं है। प्राइस एक्शन वाइज कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं? अब दो स्विंग इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये स्विंग जहां से ये रिजेक्शन आया है, ठीक है, तो ये स्विंग आप मार्क कर लीजिए, ये वाला स्विंग है सेवनटीन टू थर्टी, टू थर्टी के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो एक बार के लिए 290 और 350 की तरफ जो है वो एक बार के लिए जाता हुआ हमें दोबारा दिखाई देगा। ये चीज़ आपको फोकस में रखनी है ऑन द nifty फ्रंट। अब nifty में अगर डाउन साइड आपको खेलना है तो या तो आप एक काम करिए, एक ट्रेंड लाइन आप यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन अगर होता है तो आप यहाँ तक का टारगेट ले सकते हैं। पहली चीज़, मान लीजिए फ्लैट ओपनिंग हो गई, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है 17,120 तक का आपका टारगेट ले लिए, या फिर गैप डाउन होता है तो 17,120 तोड़ने दीजिए, देन हम लोग फ्रेश शॉर्टिंग का सोचेंगे। और फ्रेश शॉर्टिंग के टारगेट्स अपने क्या होंगे, पहला टारगेट होगा अपना 17,075 से 17,050 की रेंज, 17,075 से लेकर 17,050 की रेंज एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेंज है। अगर 17,050 के नीचे भी इंडाइस जाते हैं, nifty अगर नीचे जाता है तो मेरे लिए सत्रह, सोलह हज़ार नौ सौ तीस, सोलह हज़ार नौ सौ पचास, सिक्सटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी का लेवल इंपॉर्टेंट है। सिक्सटीन नाइन फिफ्टी तक मार्केट एक बार के लिए दोबारा से गिर सकता है, तो ये चीज़ आपको फोकस के अंदर रखनी है कल के लिए। On the bank Nifty front, bank Nifty Brent crude की वजह से प्रेशर में है, क्योंकि क्रूड ऑयल अगर बढ़ेगा, इन्फ्लेशनरी प्रेशर बढ़ेगा, तो वो सारी चीज़ें पाइल ऑन होती हैं BankNifty के ऊपर। प्लस आरबीआई की पॉलिसी है वो एक दिन के लिए डिले हो गई, तो वो एक थोड़ी चिंता का विषय बन गया कि भाई डिले करने की क्या वजह थी। अब वो सारी चीज़ें चल रही हैं, रूमर्स जो बोलते हैं मार्केट में चलते हैं। तो अब क्या हो रहा है कि BankNifty एक इंपॉर्टेंट लेवल के पास है। मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं ऑप्शन चेन डेटा लगाता हूँ ना BankNifty का, पॉइंट फाइव थ्री का पीसीआर है, उतना ओवरसोल्ड BankNifty नहीं है जितना nifty है, ठीक है, ये चीज़ पहली चीज़। दूसरी चीज़, अड़तीस हज़ार पे सबसे बड़ा पुट राइटर है। अगर अड़तीस हज़ार का पुट राइटर आप कंपेयर करते हैं कॉल राइटर से, तो जितना कॉल राइटर है उससे डबल पुट राइटर है। तो अगर ये अड़तीस हज़ार का पुट राइटर ट्रैप होता है, और ये ट्रैप कब होगा, जब मार्केट इस स्विंग लो को तोड़ेगा। अगर 37,800 का लेवल अगर BankNifty तोड़ देता है, 37,800 से लेकर 750 का लेवल, ये लेवल आप नोट करके रखिए। कल अगर इसके नीचे BankNifty जाता है तो फ्रेश सेल ऑफ दोबारा से आएगा। ये जो 38,000 पे पुट राइटर राइटिंग करके बैठा है, ये ट्रैप होगा, ये अपनी पोजीशन को अनवाइंड करेगा और नीचे लेके जाएगा और 37,500 पहला टारगेट। दूसरा टारगेट जो अपना इस फॉल का बन के आ सकता है BankNifty के लिए वो है 37,300 का। ये चीज़ आपको फोकस के अंदर रखनी है। स्ट्रेंथ कहाँ पे आएगी? स्ट्रेंथ आएगी पहला स्विंग ये जो निकाले 38,050 का, तो 38,050 के ऊपर अगर BankNifty ट्रैवल करना स्टार्ट करता है देन स्ट्रेंथ आएगी। फर्स्ट आपका इसका टारगेट बनेगा 38,250 से लेकर 350 की रेंज, जो कि क्लियर कट एक लेवल है जहां पे सप्लाई भी आपको मिल सकती है। अगर 350 के ऊपर निकलता है देन आप लोग कहाँ तक के लिए प्ले कर सकते हो, एक 450 से लेकर 500 तक का टारगेट आप लेके चल सकते हो 350 के ऊपर अगर निकलता है तो। तो ये हमारे लेवल्स होंगे BankNifty के अंदर। आप थोड़े स्टॉक्स देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट हैवी वेट्स हैं वो किस तरीके से ट्रेड कर रहे हैं। रिलायंस का अगर मैं देखता हूँ, देखिए रिलायंस में अगर मैं क्लियर चीज़ एक चीज़ दिखाता हूँ और मैं सीपीआर लगाता हूँ, बहुत सारे लोग सीपीआर के बारे में पूछते हैं, तो सीपीआर का हम पोस्ट मार्केट एनालिसिस भी कर लेते हैं अब। तो अगर रिलायंस कल के दिन 2305 के नीचे निकलता है तो तेईस सौ, बाईस सौ नब्बे आपको एक टारगेट लेके चलना है, और उसके नीचे अगर जाता है तो 2280 का टारगेट अपने को मिल सकता है। बट अगर सीपीआर सपोर्ट जो आज के दिन रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, क्योंकि उसके नीचे जब चला गया तो अब वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, 2320 के ऊपर अगर रिलायंस निकलता है तो 2334 तक के टारगेट हमें ऑन the upside में देखने को मिल सकते हैं। एचडीएफसी बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट लेवल था हमारा 1470 के आसपास, तो 1470 का सपोर्ट अगर होल्ड करता है वेल एंड गुड, बट 1470 के नीचे अगर ये ट्रेड करने लगता है तो दिक्कत दोबारा से होगी, और उसके बाद 1460 से लेकर ऑन the down side में 1440 तक के टारगेट्स हमें एचडीएफसी बैंक में देखने को मिल सकते हैं। 1470 के ऊपर अगर निकलता है तो 1480 तक और 1485 तक के टारगेट्स हमें एचडीएफसी बैंक में देखने को मिल सकते हैं। आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो इसके लिए अब बन के आ गया है वो 780 बन के आ गया। तो 780 के नीचे फ्रेश सेल ऑफ है, वो टारगेट आपको देगा लगभग 772 का। ऑन the upside में 788 के ऊपर अगर आईसीआईसीआई बैंक निकलता है तो आपको टारगेट मिलेंगे 796 तक के। ये चीज़ आपको फोकस के अंदर रखनी है। टीसीएस की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो टीसीएस में इंपॉर्टेंट क्या है, 3795 के ऊपर टीसीएस को निकलना होगा। अगर 3795 के ऊपर टीसीएस निकलता है तो 3812 और 3840 तक के टारगेट मिलेंगे। डाउन साइड में अगर इस स्विंग को ब्रेकआउट देता है लास्ट डे का लो 3750 का, 3750 के नीचे अगर जाता है तो 3740 और 3730 तक के टारगेट ऑन the down side में टीसीएस को देखने को मिल सकते हैं। इन्फी की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, क्लियर कट सेम लेवल है, जब तक सीपीआर सपोर्ट को नहीं तोड़ते ऑन the upside में सत्रह सौ बीस, सत्रह सौ बीस के ऊपर अगर निकलता है तो 1730 से लेकर 1740 तक के टारगेट अपने को देखने को मिलेंगे। ऑन the down side में अगर 1690 को तोड़ता है, सोलह सौ पचानवे को तोड़ता है, माफ कीजिएगा, तो 1695 को अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो 1690 और 1673 तक के टारगेट हमें डाउन साइड में मिल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।